हेलो फ्रेंट्स फैलेद मेरे चनल के तरब से आप सब को निया साल का बहुती बहुती सुब कमना है सो फ्रेंट मैं आज इस वीडियो में राइजन 5000 स्रीज का जो एप्यूज लॉंच हुआ है उन में से राइजन 7 की 5700G के बारे में बात करेंगे यह प्रोसेशर का पेसिफिक्शन कितना होता है और इस प्रोसेशर में आप अगर गेम खेलना चाहरे हो तो आप कितने एप्पे 6600G और आइजन 7 5700G के गेमिंग टेस्ट तो दोनों में कंपरिजन भी करेंगे और फ्रेंट मैं इस वीडियो में जस्ट 50 लाइक एक्सपेक्ट कर रहा हूं आप लोगों से मुझे पता है आप जरूर एप 50 लाइक कंप्लिट करते होगे तो वीडियो बहुत ही इंट्रेस् कौन ही लोग वो जो लोग कमेंट किया था बिल्कुली सही है एक फेकी है देख एक और कुछ नहीं कैसा लगा मेरे मजाक है फ्रेंड्स रियाल्टी एही है कि मेरे पास एही एक छोटा सा कंप्टर है इस किन में आप देख सकते हूँ अगर आप सच में चाता हो कि मेरे को मेरे देख सकता हूँ तो ऐसा आप चाते हो तो आपको थोड़ा साथ सब्सकोर्च करना पड़ेगा मेरी चैनल को तो इधर आपको ज्यादा कूछ नहीं करना पड़ेगा आपको दस्ट को सब्सक्राइब कर देना है और साइड में में अधर 이IP कुण कर देना है और अज जी जो प्रोसेसर है एक APU है और यह लॉंच हुआ था 13 एप्रिल 2021 में और यह आता है बॉक्स प्रोसेसर मतलब बॉक्स के साथ एक प्रोसेसर आता है और फ्रेंट एक प्रोसेसर में डिस्प्ले आने के लिए आपको कोई भी आदर्स ग्राफिस कार्ड की जरूरत नहीं अल्रेडी एक इंटर्डड़ ग्राफिस कार्ड दिया गया है रेड़न ग्राफिक्स 2000 मेगाहज 8 कर के साथ आता है जिसमें आप बहुत आच्छे गेम खेल सकते हो तो गेम टेस्टिंग भी दिखाएंगे थोड़ा देर में तो उसके पहले प्रोसेसर के और भी कुछ प्रि ट्रेड के साथ तो इधर 8 को होने के लिए आप अगर फ्यूचर में आर्टी एक्स 3080 आर्टी एक्स 3090 जैसे ग्राफिस काड़ एड़ करो तो उसमें भी आपकी प्रोसेसर में बटलनेक होने की प्रोब्लेम नहीं होगी और इस प्रोसेसर में 16 त्रेड होने के लिए इधर आप वीड़यी इधिंग्ग बहुत आच्छे कर पाओगी प्लास gaming भी आप आच्छे से चला पाओगी और इस प्रोसेसर में बुश को ड्रहाध को और यंदि इस प्रोसेसर में Quick रोम और दिया गया है और इस वसर में आकला में हो इता है डी डि आ इस प्योंग hon dual memory channel के साथ जिसका Pacific Sun है up to 3200 MHz तक अगर आप यह processor buy कर रहे हो तो आपको इधार minimum 16GB तक RAM यूज़ करना चाहिए और इधार आपको 16GB का एक स्टिक नहीं लेके बलकि 8GB 8GB करके दो स्टिक लेना पड़ेगा क्यूंकि इधार जो अच्छे काम करता है बलकि जो सिंगल है उधर आच्छे काम नहीं करते हैं तो इधर आप 8GB 8GB करके दोनों RAM खरीद लेना और लगा देना बहुती आच्छे से परफोर्मेंस आप देख पाऊगी राजन की सब्सक्राइब आपको मिल जाती है 45 से 65 वर्ट तक और इसमें टेंपर्टर मिल जाती है 95 डिगरी तक और इस प्रोसिसर में सौकेट जो लगता है वो है एम 4 का सकट लगता है और इस पोसेसर में आप विडियो रिटिंग कर पाओगी बिल्कुल 4K में कोई भी लैक नहीं होगी प्रिमियर प्रो में आप एक से लेके 2 लेयर तक विडियो रिट करोगते हो आपको कोई भी लैक होने की प्रोब्लम नहीं आएगी बट आप अगर 3 से लेके 4 लेयर तक विडियो रिट करोगी और बिना किसी ग्राफिस कट गे तो इधर आपको थोड़ा थोड़ा लैक मिल जा है वो है वीडियो इंकोडिंग करने के मतलब वीडियो रेंडरिंग करने में थोड़ा समय लेता है तो इधर मानों आप ग्राफिस कार्ड एड करके जो वीडियो रेंडरिंग कर रहे हो तो उधर आपको 15 मिनिट समय लेगा तो वही वीडियो आप अगर ग्राफिस कार्ड के विना उन्डरिंग कर रहे हों तो इधार 1.5 समझ ले ले लेगा तो ऐसा एक नियुक्त ही इस प्रोचेसर में रेंडरिंग टाइम है और देख लेते हैं इस प्रोचेसर का गेमिंग पौफिमेंच सो इदा दोनों पोज़ सर्पीक कंपरेजन एवरेज एपीपेस मिलेगी ओहां 48 एपिपेस यह राज़न 7 5700 जी में और इधार राज़न 5 5600 में जो एवरेज एपीपेस मिलेगी ओहां 45 एपिपेस तक और फिर देख लेते हैं बैटल फिल्फाइब तो इधार 900 पिक्सल की लुएश्ट शेटिंग में चला के आपको स्क्रीड और जेंस 900 फिक्षल की लोज ट्रीटिंग में चला कि आपको इदा राइजन 750 700 जी में जो एभारज एपीपेस मिलेगी हो है 40 एपीपेस तक और यही राइजन 750 700 जी में जो एभारज एपीपेस है वह है 30 एपीपेस तक और वही राइजन 5 5600 जी में जो एभारज एपीपेस है वह है 28 एपीपेस तक तो इधर भी बहुत इक डिपारंस है दोनों में फिर देख रहता है GTA 5 गिम तो एजीटे 5 1080p के लोजट सेटिंग में आप चला कि देख सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचे तो पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक्यू तो मिलते एक नया वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई झाल झाल